इस खबर की प्रस्तुत करता है एस्ट्रॉन यूनिसेक्स सैलून, कचहरी रोड अजमेर। सैलून जो आपको देता है स्टाइल।
उच्चतम न्यायालय ने राजनीतिक रूप से संवेदनशील राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद पर अपना बहुप्रतीक्षित फैसला सुना दिया है। अदालत ने मामले की सुनवाई को 40 दिनों में पूरा कर दिया है, जिसके बाद शनिवार को पाँच सदस्यीय संवैधानिक पीठ ने फैसला दे दिया। अदालत ने रामलला विराजमान के पक्ष में फैसला सुनाया है, जिसके बाद विवादित भूमि पर ram mandir बनाने का रास्ता साफ हो गया है। शीर्ष अदालत ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय द्वारा विवादित जमीन को तीन पक्षों में बांटने के फैसले को अतार्किक करार दिया है। वहीं शिया वक्फ बोर्ड और निर्मोही अखाड़े के दावों को खारिज कर दिया है। अदालत ने केंद्र सरकार को आदेश दिया है कि वे मुस्लिम पक्ष को मस्जिद बनाने के लिए अयोध्या में ही कहीं और पाँच एकड़ जमीन दी जाए। इसके अलावा केंद्र को मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट बनाने का आदेश भी दिया गया है। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई ने कहा है कि हमने 1946 के फैजाबाद अदालत के आदेश को चुनौती देने वाली शिया वक्फ बोर्ड द्वारा दायर सिंगल लीव पिटीशन को खारिज कर दिया है। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर 200 साल पहले ये मुद्दा पहली बार कैसे उठा था? चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल ब्रिटिश हुकूमत के वक्त साल 1813 में हिंदू संगठनों ने पहली बार यह दावा किया था कि वर्ष 1526 में जब बाबर आया तो उसने ram mandir को तुड़वाकर ही विवादित ढांचे का निर्माण कराया था। उसी के नाम पर विवादित ढांचे को बाबरी मस्जिद नाम से जाना गया। उस वक्त भी दोनों पक्षों के बीच हिंसात्मक घटनाएँ हुई थी। ब्रिटिश सरकार ने साल अठारह सौ उनसठ में विवादित जगह पर तार्किक बाड़ बनवा दी। इसके बाद साल अठारह सौ पिचासी में पहली बार महंत रघुबर दास ने ब्रिटिश शासन के दौरान ही अदालत में याचिका देकर मंदिर बनाने की अनुमति मांगी थी। साल 1934 में विवादित क्षेत्र को लेकर हिंसा भड़की। इस दौरान पहली बार विवादित हिस्सा तोड़ा गया। तत्कालीन ब्रिटिश सरकार ने तब इसकी मरम्मत कराई। इसके बाद 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदुओं ने ढांचे के केंद्र स्थल पर रामलला की प्रतिमा रखकर पूजा अर्चना शुरू कर दी। इसके बाद से ही मुस्लिम पक्ष ने यहां नमाज पढ़ना बंद कर दिया और वे कोर्ट चले गए। साल 1950 में फैजाबाद की अदालत से गोपाल सिंह विशारद ने रामलला की पूजा अर्चना करने के लिए विशेष अनुमति मांगी थी। इसके बाद दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ में निर्मोही अखाड़े ने विवादित स्थल को उसे हस्तांतरित करने और दिसंबर 1961 में उत्तर प्रदेश सुन्नी वक्फ बोर्ड ने विवादित ढांचे के मालिकाना हक के लिए मुकदमा दायर कर दिया। इस तरह आज़ाद भारत में ram mandir का मुद्दा एक बार फिर बड़ा मुद्दा बनना शुरू हो गया। विश्व हिंदू परिषद ने साल उन्नीस सौ चौरासी में विवादित ढांचे के ताले खोलने, राम जन्मभूमि को स्वतंत्र कराने और यहां विशाल मंदिर निर्माण के लिए एक अभियान शुरू किया। इस दौरान देश भर में जगह-जगह प्रदर्शन किए गए।
विहिप के साथ भारतीय जनता पार्टी ने भी इस मुद्दे को हिंदू अस्मिता के साथ जोड़ते हुए संघर्ष शुरू कर दिया। कोर्ट में चल रहे मामले के दौरान साल 1986 में फैजाबाद जिला न्यायाधीश की ओर से पूजा की इजाज़त दी गई, तब ताले दोबारा खोले गए। हालांकि इससे नाराज मुस्लिम पक्ष ने बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी गठित करने का भी फैसला लिया। इसके बाद साल उन्नीस सौ बानवे में 6 दिसंबर को कार सेवकों ने भारी संख्या में अयोध्या पहुंचकर विवादित ढांचा एक बार फिर ढा दिया। इस दौरान भी हिंसा भड़की, देश भर में सांप्रदायिक दंगे हुए और इसी दौरान अस्थायी ram mandir भी बनाया गया। इसके बाद से ही मंदिर निर्माण के लिए पत्थरों को तराशने के काम में तेजी भी आई। दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में ही लिमराहन आयोग गठित किया गया। अयोध्या के विवादित स्थल पर मालिकाना हक को लेकर साल 2002 में इलाहाबाद हाईकोर्ट के तीन न्यायाधीशों की खंडपीठ ने सुनवाई शुरू की। इसके बाद मार्च अगस्त 2003 में हाईकोर्ट से मिले निर्देश पर पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने विवादित स्थल पर खुदाई की। विभाग ने दावा किया कि खुदाई में विवादित ढांचे के नीचे मंदिर के अवशेष होने के प्रमाण मिले। साल 2011 में मामले की सुनवाई कर रही इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ ने विवादित क्षेत्र को रामलला विराजमान, निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी वक्फ बोर्ड को बराबर तीन हिस्सों में बांटने का फैसला दिया। लेकिन ये फैसला सभी पक्षों को स्वीकार नहीं था। ऐसे में फरवरी 2011 में हाईकोर्ट के इस फैसले को SupremeCourt में चुनौती दी गई। तब मई 2011 में SupremeCourt की दो सदस्यीय पीठ में सुनवाई शुरू हुई। साल 2011 में SupremeCourt में सुनवाई तो शुरू हो गई, लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट से भेजे गए दस्तावेजों का अनुवाद नहीं हो पाने के कारण यह मामला टलता रहा। और इस बीच SupremeCourt ने मामले में मध्यस्थता की पेशकश की, जो पूरी तरीके से विफल रही। इसके बाद 6 अगस्त 2019 से SupremeCourt ने रोजाना सुनवाई सुनवाई कर जल्द से जल्द मामले का निपटारा करने की बात कही। अयोध्या विवाद पर 6 अगस्त 2019 से शुरू हुई रोजाना सुनवाई 16 अक्टूबर को खत्म हो गई थी। 15वीं सदी से यह विवाद अब तक चला आ रहा है। हालांकि इसे प्रमुखता से 1813 में पहली बार उठाया गया था। आपको बता दें कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने साल 2010 में दिए अपने फैसले में विवादित जमीन को तीन हिस्सों में बांटने का फैसला दिया था, जिस पर बाद में SupremeCourt ने रोक लगा दी थी। इसके बाद इसी मामले में विभिन्न पक्षों की ओर से 14 याचिकाएं दाखिल की गई, जिन पर SupremeCourt में सुनवाई हुई। वहीं दूसरी ओर फैसले के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को कहा कि अदालत के फैसले को किसी की हार या जीत के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। उन्होंने लोगों से शांति और सद्भाव बनाए रखने की भी अपील की है। मोदी ने फैसला आने के बाद कई ट्वीट कर कहा कि देश के सर्वोच्च न्यायालय ने अयोध्या पर अपना फैसला सुना दिया है। इस फैसले को किसी की हार या जीत के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। मोदी ने कहा कि यह फैसला न्यायिक प्रक्रियाओं में आम लोगों के विश्वास को और मजबूत करेगा।
उन्होंने एक ट्वीट में कहा, न्याय के मंदिर उच्चतम न्यायालय ने दशकों पुराने मामले का सौहार्दपूर्ण तरीके से समाधान कर दिया है। मोदी ने देशवासियों से शांति और सद्भाव बनाए रखने की अपील की है। उन्होंने कहा कि राम भक्ति हो या रहीम भक्ति, ये समय हम सभी के लिए भारत भक्ति की भावना को सशक्त करने का है। देशवासियों से मेरी अपील है कि शांति, सद्भाव और एकता बनाए रखें। मोदी ने कहा कि हमें भारत के शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की अंतर्निहित भावना का परिचय देना है। इस फैसले के बाद देश के गृह मंत्री अमित शाह ने भी कहा कि वे न्यायालय के फैसले का स्वागत करते हैं और इस कानून विवाद को आज इस निर्णय से अंतिम रूप मिल गया है। अमित शाह ने ट्वीट कर कहा कि श्री राम जन्मभूमि पर सर्वसम्मति से आए सर्वोच्च न्यायालय के फैसले का मैं स्वागत करता हूं। मैं सभी समुदायों और धर्म के लोगों से अपील करता हूं कि हम इस निर्णय को सहजता से स्वीकारते हुए शांति और सौहार्द से परिपूर्ण एक भारत श्रेष्ठ भारत के अपने संकल्प के प्रति कटिबद्ध रहें।